नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज Pakistan vs Zimbabwe का मुकाबला खेला जा रहा था ICC men's T twenty world cup में, जो कि ग्रुप टू का मुकाबला था दोस्तों, और इसमें बड़ा उलटफेर हो चुका है दोस्तों। जी हाँ, जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान को एक रन से हरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ, आपने सही सुना, जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान को हरा दिया है, वो भी सिर्फ एक रन से। काफी अच्छा मुकाबला रहा दोस्तों। अगर आपने मुकाबला मिस किया है तो जरूर आप हाईलाइट जरूर देख सकते हैं। तो मुकाबले की विशेषता ये रही दोस्तों कि पाकिस्तान को सिर्फ 130 रन्स का टारगेट था, मतलब कोई बड़ा टारगेट भी नहीं था, फिर भी उनकी टीम 130 रन्स का जो लक्ष्य था, टारगेट था, उसको नहीं अचीव कर पाई दोस्तों, और 129 पे ही उनके 20 ओवर खत्म हो गए। क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए तो टॉस जीत के जिम्बाब्वे ने पहली बैटिंग का फैसला किया था, बट उनकी शुरुआत अच्छी रही। छह ओवर में उनका लगभग सिर्फ एक विकेट गिरी थी दोस्तों, और स्कोर पे भी 45-46 के आसपास रन बन गए थे। फिर भी पाकिस्तान की तरफ से शादाब खान और मोहम्मद वासिफ ने का, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की और उसी के बदौलत दोस्तों सिर्फ 130 रन बना पाई जिम्बाब्वे। तो 130 का आसान सा लक्ष्य लेके उतरी थी पाकिस्तान, जिनके पास मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, शान मसूद, हैदर अली, नवाज जैसे एक से एक अच्छे बैट्समैन हैं दोस्तों। और लग रहा था कि काफ़ी आसानी से या 15 या 16 ओवर में शायद से मैच वो जीत जाएंगे, क्योंकि उनको रन रेट भी अच्छा करना होगा। तो लग तो रहा था दोस्तों, बट अगर देखा जाए तो जिम्बाब्वे ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की और पाकिस्तान को कहीं पे भी ज़्यादा मौके उन्होंने दिए नहीं। फील्डिंग भी काफ़ी लाजवाब रही और मोहम्मद रिजवान और जो बाबर आजम है उनको उन्होंने जल्दी चलता किया दोस्तों। शान मसूद ने भी इस मैच में इस मैच में भी काफ़ी अच्छी पारी खेली दोस्तों। अराउंड 44 रन के आसपास उन्होंने स्कोर किया। एक साइड पे वो जमे थे, बट दूसरी छोर से जो थी दोस्तों लगातार विकेट्स गिर रही थी और लास्ट ओवर तक मैच आते आते सिर्फ पांच बॉल में आठ रन तक का इक्वेशन आ गया था दोस्तों। और स्ट्राइक पे थे मोहम्मद वासिम, जिन्होंने चौका लगा दिया। तो चार गेंदों में चार रन चाहिए तो दोस्तों, और फिर भी पाकिस्तान एक रन से हार गई और लगभग लगभग इस टूर्नामेंट से अब बाहर होती हुई नजर आ रही। जी हाँ, जैसे कि आपको याद होगा ही, भारत ने भी पाकिस्तान को शिकस्त दी थी उनके पहले मुकाबले में, और अभी दो मुकाब दूसरा जो मुकाबला था उसमें जिम्बाब्वे ने भी शिकस्त दे दी है। तो लगभग सेमीफाइनल के लिए उनकी अड़चने बहुत ज़्यादा बढ़ गई दोस्तों, और मेरे ख्याल से तो लगभग वो आउट ही हो चुके हैं, क्योंकि साउथ अफ्रीका भी अच्छा खेल रही है, भारत ऑलरेडी दो मैचेस जीत चुकी है और पाकिस्तान को अभी दो मैचेस और खेलने जिनमें वो जीत जाएंगे तो फिर से इन किसी एक टीम पे वो डिपेंड हो जाएंगे सेमीफाइनल्स के लिए, क्योंकि ऑलरेडी दो मैचेस में उनको हार का सामना करना पड़ा है। तो I hope और I think कि पाकिस्तान इस टूर्नामेंट से आउट हो चुका है दोस्तों। एक बड़ा उलटफेर होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि भारत, पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका तीनों में से दो जो है सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले थे, बट मोस्ट प्रोबेबली भारत और साउथ अफ्रीका रहेंगे जो कि सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगे, जो कि ग्रुप टू से होंगे। इससे पहले दोस्तों भारत का भी मुकाबला था जो भारत ने नीदरलैंड्स को हरा दिया है। भारत ने अच्छी जीत हासिल की है दोस्तों नीदरलैंड्स की टीम पे और दो मैचों में दोनों मैचेस जीत के ग्रुप टू के टॉप पे भारतीय टीम जा पहुँची है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो, आज की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए thank you, good bye, धन्यवाद।